जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मई माह के पहले दो दिन यानी एक और 2 मई के कुंभ राशिफल के बारे में। इस महीने की शुरुआती दो दिन आपके लिए कैसे रहेंगे, आपके लिए हर क्षेत्र में कैसी स्थितियां बनेंगी, पारिवारिक जीवन में, आपके परिवार में, बच्चों की शिक्षा में, आपके प्रेम संबंध में, आपकी दिनचर्या में, आपके कार्यक्षेत्र में किस तरह से आपकी स्थितियां परिवर्तित होंगी, ये हम जानेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन ज़रूर है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में जो बेल का आइकन है उसको प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए पहले हम जान लेते हैं कि इन दो दिनों में क्या ग्रह नक्षत्रों की स्थितियां रहने वाली हैं। दोस्तों, 1 मई शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि है, अश्लेषा नक्षत्र है और रवि योग बन रहा है जो कि पूरे दिन बनने वाला है। इस दिन वृद्धि योग भी बनेगा और ये शुक्रवार का दिन है। सूर्य मेष राशि में है, भरणी नक्षत्र में। चंद्रमा कर्क राशि में सुबह तक रहेंगे, उसके बाद सिंह राशि में प्रवेश कर जाएंगे। वहीं 2 मई की बात करें तो 2 मई वैशाख मास शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि है, जिसे जिसे सीता नवमी के नाम से जाना जाता है, जानकी नवमी के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन मघा नक्षत्र रहेगा और इस दिन भी पूरा दिन रवि योग बन रहा है जो बेहद खास योग माना जाता है। ये शनिवार का दिन है। सूर्य मेष राशि भरणी नक्षत्र में है और चंद्रमा इस दिन सिंह राशि में होंगे। तो ये थी इन दो दिनों के पंचांग ग्रह नक्षत्रों की स्थितियां और अब इन्हीं के आधार पर हम जानेंगे आपकी दिनचर्या किस तरह से परिवर्तित होगी, आपकी दिनचर्या पर इस ग्रह नक्षत्रों का क्या प्रभाव देखने को मिलेगा। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, कुंभ राशि की हम बात कर रहे हैं। कुंभ राशि वाले लोगों के लिए इन दोनों ही दिनों में देखिए जो चंद्रमा की स्थिति है वो सिंह राशि में है और आपके लिए सातवें भाव में चंद्रमा की स्थिति बनी हुई है। सातवां भाव आप जानते हैं कि सातवां भाव जो होता है वो आपके दाम्पत्य जीवन का भाव होता है, साझेदारी का भाव होता है, आपके बिजनेस का भाव होता है। एक तो यहाँ आपके लिए जो आप योजनाएं बनाएंगे वो आपके लिए शुभ परिणाम देने वाली साबित होंगी। इस राशि के जो जातक पब्लिक डीलिंग से जुड़े हुए हैं उनको लाभ देखने को मिलेगा। कुछ आशाजनक परिणाम आपको देखने को मिलेंगे जो आपके लिए इस समय खुशियों की सौगात लेकर आ सकते हैं। आपके जीवन साथी के माध्यम से आपको कोई लाभ की प्राप्ति होगी, समाज में मान सम्मान की प्राप्ति होगी, क्योंकि ये आपके दाम्पत्य जीवन का भाव है। और देखिए सिंह राशि में अभी कोई ऐसा ग्रह भी नहीं है जो पाप का त्रिग्रह हो, जो कोई दोष लगा रहा हो। इसीलिए ये जो स्थिति होगी ये काफ़ी अच्छी स्थिति आपके लिए कही जा सकती है। शुरुआती दो दिन आपके लिए बेहद खास होने वाले हैं, खासतौर से आपके पारिवारिक जीवन के लिए, आपके दाम्पत्य जीवन के लिए।
आपका दाम्पत्य जीवन में प्रेम प्रसंग बढ़ेगा। और देखिए, अगर आप साझेदारी में कोई बिजनेस करते हैं, आपका कोई बिजनेस है पार्टनरशिप में और अभी लॉकडाउन की स्थिति की वजह से देखिए बिजनेस बंद है, तो यहाँ आपका जो पार्टनर है वो आपको कुछ नई जानकारी दे सकता है, आपके लिए कुछ नई ऐसी बातें आपसे शेयर कर सकता है, कुछ नई बातें आपको ऐसी बता सकता है जिसे सुनकर आपको ये सोचने पर मजबूर होना होगा कि आपको वो कार्य करना चाहिए या नहीं। तो ऐसी स्थिति आ सकती है, तो ऐसी स्थिति के लिए आपको ज़रूर तैयार रहना है। जो भी निर्णय आपको अपने कार्यक्षेत्र से जुड़ा हुआ लेना है तो ऐसे में सोच समझकर आपको निर्णय लेना होगा और अपने पार्टनर की बातों को सही से समझना होगा। यहाँ आपकी एक गलती आपको नुकसान करा सकती है, इसलिए जो भी निर्णय लें सोच समझ कर लें। देखिए, जो शुक्रवार का दिन है यानी 1 मई का जो दिन है, इस दिन रवि योग भी बन रहा है और ये इस योग में भगवान सूर्य की पूजा अर्चना करना बेहद खास माना जाता है। तो इस दिन आप सुबह उठकर सूर्यदेव को जल जरूर अर्पित करें और साथ ही सूर्य मंत्र का जो सूर्यदेव का जो मंत्र है उसका 11 बार जप भी आप करें। और 2 मई की अगर हम बात करें तो देखिए, ये सीता नवमी का दिन है जो कि बेहद खास माना जाता है। सीता नवमी का दिन, इस दिन अगर आपके लिए, अगर आपके विवाह में कोई बाधाएं आ रही हैं, आप विवाह योग्य हैं, विवाह की बात नहीं बन पाती है, होते होते विवाह की बात और नहीं बन पाती है, तो ऐसी स्थिति में आपको इस दिन माता सीता की पूजा अर्चना ज़रूर करनी चाहिए। उनकी पूजा अर्चना करने से आपके विवाह में आ रही बाधाएं सभी समाप्त होती हुई आपको दिखाई ज़रूर देंगी। तो इस चीज़ का फ़ायदा आप उठा सकते हैं। इस समय अवधि में आपको किसी दोस्त की आवश्यकता ज़रूर हो सकती है। हो सकता है वो दोस्त आपका जीवन साथी ही हो। अपने विचारों से आप किसी को अवगत कराना चाहते हैं, अपने साथी से, अपने किसी मित्र से आप अपने विचारों को शेयर कर सकते हैं। और ऐसा करने से एक तो आप के जो विचार हैं उनकी सराहना होगी, आपका मन बेहद धार्मिक भी यहाँ रहेगा, अध्यात्म की तरफ आपका रुझान बढ़ता हुआ नजर आएगा। आपका मन कुछ ऐसी चीज़ों की तरफ होगा जहाँ आप धर्म को समझेंगे। देखिए, ये जो अध्यात्म होता है कभी-कभी बेहद शांति देने वाला होता है। पूजा पाठ करने से जो शांति मिलती है वो एक अलग ही आ, हमारे ऊपर एक छाप छोड़ती है। तो ऐसी ही शांति आपको इस समय कुछ अध्यात्म की तरफ जुड़कर, उन अध्यात्म की तरफ अग्रसर होकर मिलने वाली है। तो इस तरफ ध्यान आपको ज़रूर देना चाहिए। जो जातक अपने घर से काम कर रहे हैं यानी वर्क फ्रॉम होम की स्थिति में हैं, उनके लिए इस समय काम ज़्यादा भी रह सकता है। हो सकता है आपके ऊपर वर्कलोड ज़्यादा हो, तो ऐसी परिस्थितियों में आपको थोड़ा समय निकाल कर अपने लिए थोड़ा स्वास्थ्य के प्रति सावधानी यहाँ बरतनी होगी, वरना थकान भी ज़्यादा रह सकती है और गर्दन का दर्द, गर्दन से जुड़ा हुआ दर्द या पेट से जुड़ा हुआ दर्द, कुछ ऐसी परेशानियाँ देखने को मिल सकती हैं। तो ऐसी स्थिति में आपको समय समय पर विश्राम करके तब अपने काम को पूरा करना चाहिए। इस समय अवधि में आपके किसी ऐसे मित्र से आपकी मुलाकात यानी फ़ोन पर ही इंटरनेट के ज़रिए मुलाकात हो सकती है, जिससे मिलकर आपको काफ़ी खुशी होगी। यानी ऐसा कोई मित्र जिससे बरसों बाद आपकी बातें हों, ऐसी बातें करके आपके मन में हर्षोल्लास रहेगा और ये जो समय होगा, जो आपके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट समय होगा, आपको बेहद खुशी देने वाला ये समय रहने वाला है। किसी ऐसे भूले दोस्त से बात करके आपके मन को भी शांति मिलेगी और कुछ पुरानी बीती यादें आपके मन को छेड़ जाएंगी। तो ऐसी स्थितियां आपके लिए निर्मित बनती हुई दिखाई दे रही हैं। अगर आप शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, प्रशिक्षण के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, तो ये समय आपके लिए अच्छा रहने वाला है। इस समय आप मेहनत पर अपनी पर ध्यान देंगे। जो देखिए, जो शैक्षणिक कार्य से जुड़े हुए हैं, जो टीचर हैं, उनके लिए यहाँ कुछ अच्छा कुछ कर दिखाने का मौका उनको यहाँ मिलने वाला है। अपनी काबिलियत दिखाने का मौका यहाँ मिलने वाला है। तो आपको हर संभव प्रयास करने हैं अपने आप को आगे बढ़ने के लिए। तो उनके लिए ये समय काफ़ी अनुकूल रहने वाला है। चाहे आप ऑनलाइन ही क्लासेस दे रहे हैं, लेकिन उसका बेनिफिट आपको बहुत अच्छा देखने को मिलेगा। ज़्यादा लोगों के संपर्क में आप आएंगे, ज़्यादा लोगों से मिलने का आपको मौका मिलेगा। विद्यार्थियों की अगर हम बात करें तो देखिए, विद्यार्थियों के लिए भी ये समय काफ़ी अच्छा रहने वाला है। विद्यार्थियों को इस समय अपनी एजुकेशन को कंप्लीट करने के लिए बहुत से मौके मिलेंगे, बहुत से चांस ऐसे मिलेंगे कि आप अपनी जो पढ़ाई है उस पर फोकस कर पाएंगे। कठिन से कठिन चीज़ों को आप समझने की काबिलियत रखेंगे। तो स्थितियां विद्यार्थियों के लिए भी काफ़ी अच्छी निर्मित होती हुई दिखाई दे रही हैं। देखिए, कुंभ राशि के जो जातक होते हैं उनकी जो सबसे बड़ी ताकत होती है वो होती है आध्यात्मिक रुचि, कर्मशील, उनका कर्मशील होना, आध्यात्मिक होना और उनका बौद्धिक रूप से सक्षम होना। ये तीन खूबियां आपके लिए इस समय अवधि में आपको आगे लेकर जाने वाली होंगी। बुद्धि का उपयोग आप अच्छे से करेंगे, अच्छे निर्णय लेंगे, अच्छी योजनाएं बनाएंगे और उन योजनाओं पर आप अमल भी करेंगे। और उन ऐसी योजनाओं पर अगर आप अभी अमल नहीं करते हैं तो ऐसी योजनाओं को बनाकर आप रखेंगे, समय आने पर उन पर अमल करते हैं तो निश्चित रूप से वो आपको आगे लेकर जाएंगी। इस समय आपके अंदर की जो रचनात्मकता है, आपके अंदर की जो कलात्मकता है, वो बाहर निकल कर आएगी और उसका उपयोग आप करेंगे। और देखिए, ये जो रचनात्मकता होती है कई बार ऐसी उपलब्धियां आपको दिला देती है जो आप जीवन में पाना चाहते हैं लेकिन आपको मौका नहीं मिलता है।
तो ये वो आपके लिए वो मौका हो सकता है कि आपके अंदर अगर आपकी कोई ऐसी हॉबी है, आपकी ऐसी कोई कला है जो आप लोगों को दिखाना चाहते हैं, तो ये एक ऐसा मौका आपको मिला है कि आप अपनी उस कला से लोगों को प्रेरित कर सकते हैं, उस कला को आप लोगों को दिखा सकते हैं। इससे ना सिर्फ आपका मान सम्मान बढ़ेगा बल्कि आपकी ख्याति भी हो सकती है। तो इस समय का आपको लाभ उठाना है। किस तरह से उठाना है ये आपको निश्चय करना है, ये आपको तय करना है। बाकी पारिवारिक जीवन आपका बहुत ही बेहतर रहेगा और दाम्पत्य जीवन भी अच्छा रहेगा। प्रेम संबंध वाले लोगों के लिए यहाँ देखिए अपनी भावनाओं को अच्छे से खुलकर व्यक्त करना होगा। इस समय अवधि में देखिए आप, आ, आ, कॉल के कांटेक्ट से रहेंगे या ऑनलाइन कांटेक्ट में आप रह सकते हैं। ऐसे में एक दूसरे की भावनाओं को सपोर्ट आपको करना होगा ताकि आपका जो संबंध है वो लंबा चल सके, आपका संबंध है वो ख़राब ना हो। तो इसीलिए एक दूसरे का साथ आपको रखना है। बाकी ये दो दिन आपके लिए काफ़ी अच्छे रहने वाले हैं। बहुत कुछ नया करने को आपको मिलेगा, बहुत कुछ नया सीखने को मिलेगा और साथ ही उपाय आप ज़रूर करें। आप अगर अविवाहित हैं और विवाह योग्य हैं, विवाह करना चाहते हैं तो आप 2 मई के दिन, सीता नवमी के दिन माता सीता की विधि विधान से पूजा अर्चना ज़रूर करें। इससे आपके विवाह में आने वाली बाधाएं निश्चित रूप से समाप्त होंगी। साथ ही देखिए कुंभ राशि के लोगों को शनिवार के दिन शनि के उपाय भी ज़रूर करने चाहिए। किसी गरीब की आप ज़रूर मदद करें, चाहे एक ही गरीब की मदद करें, लेकिन एक गरीब को खाना भी आप खिलाते हैं तो वो भी एक बहुत अच्छा आपके लिए समय रहेगा। तो दोस्तों और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।